Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मुरमुरे से मैं बना करके तैयार करूँगी बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी सी गर्मा गर्म कुरकुरी सी रेसिपी, जिसे आज से पहले आपने शायद ही कभी बनाया होगा, एकदम नई रेसिपी है। तो चलिए देखते हैं आज की ये सुपर हेल्दी tasty recipe कैसे बनानी है। इसके लिए यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ले लेंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच मटर लिया है, एक हरी मिर्ची बारीक काट करके, दो चम्मच शिमला मिर्च, दो चम्मच गाजर। तो आप सब्जियाँ अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो मैंने थोड़े-थोड़े लिए हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा ग्रेट करके अदरक ऐड कर देंगे, लगभग एक इंच के करीब, और दो कली लहसुन की। ऐसे ताज़ा कस करके ऐड करने से क्या होगा, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया बन करके आता है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ती, साथ ही ऐड कर देंगे थोड़ा सा प्याज जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे पत्ता गोभी ऐड किया है। तो जैसे मैंने आपको कहा कि आपके पास जो भी सब्जी हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर केवल इसे शिमला मिर्च, गाजर या फिर प्याज से भी बनाया जा सकता है। अब यहाँ पे एक बड़े साइज़ का आलू है जिसे मैंने उबाल करके मैश करके ले लिया है। इसके बाद आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच के करीब ले लेंगे काली मिर्च का पाउडर, साथ ही कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच चाट मसाला। और इसी के साथ यहाँ पे मैंने आधा नींबू का रस भी लिया है चटपटा टेस्ट देने के लिए। अब यहाँ पे ले लिया है मैंने मुर्रा। यहाँ पे हम हमारे यहाँ इसे मुर्रा कहते हैं, लाई भी बहुत लोग कहते हैं। आपके यहाँ क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे लगभग सवा कप के करीब मैंने लिया है। ये टोटल वज़न में कम से कम मुझे लगता है कि 50 ग्राम के करीब होंगे। और इसके बाद हम इसे मिला लेंगे। तो बर्तन छोटा पड़ रहा था तो मैंने बर्तन को चेंज कर दिया। तो ये देखिए मैंने आलू को, सारे मसालों को और सब्जियों को मुर्रे के साथ बढ़िया से मिला लिया है। और आप देख सकते हैं इनका टेक्सचर अभी खिला खिला है। इसी तरीके का टेक्सचर चाहिए। चलिए इसे रखेंगे अब साइड में। अब यहाँ पे एक दूसरे बाउल में एक चौथाई कप ले लेंगे बेसन, साथ ही आधा कप के करीब लिया है मैंने चावल का आटा। चावल का आटा नहीं है तो क्या ऐड करना है मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ी सी रंगत के लिए लगभग दो चुटकी के करीब, और थोड़ा ही सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि मुर्रे में भी नमक होता है और उस बैटर में भी हमने नमक डाला है, तो इसलिए हमें थोड़ा ही नमक ऐड करना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है। हमें यहाँ पे पानी गुनगुना इस्तेमाल करना है, गुनगुने पानी से ही हमें इसे मिलाना है। तो जिस कप से मैंने चावल का आटा लिया था उसी कप से हमें यहाँ पे पानी भी ऐड करना है। तो ये बैटर हमारा बढ़िया सा थिक सा तैयार है। तो अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो पूरी तरीके से आप इसे बेसन से बना सकते हैं, या फिर चाहे तो इसमें सूजी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो यहाँ पे चावल को, कच्चे चावल को फुला करके पीस करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इतने सारे ऑप्शन हैं आपके पास, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उससे इसे बना सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने मिक्सचर तैयार करके रखा था उसमें बेसन और चावल के आटे वाला मिश्रण हमें मिला देना है और अच्छे से मिलाना है। आप देख सकते हैं कितना ड्राई है। तो बस इसी तरीके का ड्राई हमें कंसिस्टेंसी वाला बैटर चाहिए। अब हम हाथों को अच्छे से धो लेंगे, थोड़ा सा तेल लगा लेंगे क्योंकि हमने इसमें आलू का इस्तेमाल किया है तो ये थोड़े से हाथों में चिपकेंगे, आलू और बेसन से ये थोड़े चिपकते हैं।
तो थोड़ा सा हाथों में तेल लगा लीजिए और मन मुताबिक पीसेस में हमें इसे बना लेना है। तो आप सिलेंड्रिकल बना लीजिए, स्क्वायर बना लीजिए या फिर आप इस तरीके से गोल बना सकते हैं। जब जैसा भी आपको पसंद है आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ फ़िलहाल मैं सिलेंड्रिकल बनाऊंगी। ये सारे बन करके मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम चलते हैं बढ़िया से फ्राई करने की ओर। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे हमें तेल को बढ़िया से गरम कर लेना है और तेल को मैंने बहुत ज़्यादा नहीं ऐड किया है, सेलो फ्राई हम इसे कर रहे हैं, आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और क्या करेंगे, एक एक पीसेस को हमें इसमें ऐड कर देना है और जैसे ही कलर चेंज होने लगे तो हमें क्या करना है, इसे उलट देना है इस तरीके से चम्मच की मदद से और बढ़िया से हमें इसे गोल्डन स्पॉट्स आने तक या गोल्डन होने तक वो इसे बढ़िया से फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इनका कलर कितना बढ़िया बन करके तैयार हुआ है। तो इसी तरीके से हम बना लेंगे बाकी के सारे और जितने भी पीसेस होते जाएंगे हम इन्हें निकालते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो बाकी के नाश्ते हम इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए मैं आपको इसका क्रिस्पीनेस दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार होते हैं। तो I hope आज की ये मज़ेदार सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आज की ये मज़ेदार रेसिपी पसंद आई तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की simple और आसान रेसिपी के साथ कल। Till then take care and bye. जय हिंद।